दो दो पार्ट थे, दो पार्ट थे ना उसके भी, तो यहाँ पे भी दो पार्ट हैं। आपका जो lens maker, makers formula for concave lens, concave lens का भी आपने लेंस मेकर फॉर्मूला करना है। तो फिर से हम, हमारे पास क्या है, सबसे पहले हमारे पास है एक Concave लेंस। ये Concave लेंस दो हिस्सों से बनी हुई है। पहला वाला हिस्सा ये जो आपको दिखाई दे रहा है, दूसरा अगर इसे, ये इसका दूसरा हिस्सा है, इन दोनों को अगर जोड़ दिया जाए तो ये बन जाती है पूरी की पूरी एक Concave लेंस। अब इनको मैंने दो हिस्सों में डिवाइड कर दिया। अब ध्यान से देखना इस हिस्से को, ये, ये फर्स्ट पार्ट है, ये पहले डिराइव करेंगे, ये सेकंड पार्ट डिराइव होगा। अब फर्स्ट पार्ट में यहां से इंसिडेंस होता है, यहां से इंसिडेंस होता है, ठीक है। अब जब यहां से इंसिडेंस होता है तो इस इंसिडेंस में हमारा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मान लीजिए म्यू वन है और यहां का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू टू है। भाई जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स यहां है ये भी इसी का हिस्सा है, इसकी कंटिन्यूएशन है, तो इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स भी यही होगा। और जब वापस बाहर आएंगे लेंस के तो यहां का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स भी यही होगा। अब जो बाहर वाले रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हैं mu one, they are less than mu two. एक बात तो ये हो गई कि बाहर वाला हमेशा, मान लीजिए ये एयर है या ये और ये ग्लास है, तो ग्लास का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हमेशा ज्यादा होगा एज कंपेयर टू एयर, तो mu two will always be greater than mu one. तो पहला मीडियम मेरा जो हो जाएगा that will be rarer, this will be denser, this is denser and this is rarer. अब जो पहला केस हम स्टडी करेंगे उसमें ऑब्जेक्ट हमने रेरर में रखा हुआ है, यहां मेरा ऑब्जेक्ट है और इमेज डेंसर में बन रही है। दूसरे वाले में डेंसर में ऑब्जेक्ट होगा, रेरर में इमेज बनेगी। मतलब पहले केस में रेरर में ऑब्जेक्ट होगा, दूसरे केस में डेंसर में ऑब्जेक्ट होगा। दूसरी चीज, जो पहला केस, जो फर्स्ट पार्ट है, उसकी जो इमेज होगी, जो पहले वाला इमेज बनाएगा, दूसरा हिस्से के लिए देखो ना, इस ये जो बीच वाली मैंने जो लाइन ड्रॉ की है, इस लाइन से पीछे पहले रे इस फर्स्ट इंटरफेस के लिए, इस इंटरफेस के लिए ऑब्जेक्ट रेरर में है। इस इंटरफेस को क्या दिखाई दे रहा है, ऑब्जेक्ट हवा से आ रहा है।
जब इसके अंदर घुस गया, ये दूसरा इंटरफेस है, दूसरे इंटरफेस को हवा थोड़ी दिखाई देगी, उसको दिखाई देगा कि ऑब्जेक्ट जो है, जो ऑब्जेक्ट से आने वाली रे है वो कहां से आ रही है, ग्लास के अंदर से। तो पहले वाले की इमेज दूसरे वाले के लिए ऑब्जेक्ट होगी, ये ध्यान रहे। तो फर्स्ट जो एक्चुअल का ऑब्जेक्ट होगा वो यहां होगा, फर्स्ट केस में ऑब्जेक्ट एक्चुअल होगा और दूसरे केस की इमेज फाइनल इमेज बनेगी। ये बात समझ आ गई। अब बात करते हैं हम जो फर्स्ट केस, जो हम आज का केस पढ़ेंगे। अब आपके पास क्या है, जो रिफ्रैक्शन है, जो रिफ्रैक्शन है वो हो रही है एट कनकेव, दोनों केसेस में कनकेव सफेरिकल सरफेसेस। पहला केस क्या लेके चल रहे हैं कि आपका ऑब्जेक्ट जो है वो रेयरर मीडियम में है, object is in rarer medium. चलिए बोल तो दिया, लेट्स ड्रॉ द डायग्राम। चलिए डायग्राम बनाते हैं। ये है आपका पहला हिस्सा, ये, ये आपका पहला हिस्सा है। इस हिस्से में अगर ये आपका फर्स्ट पार्ट है तो इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स इस हिस्से का म्यू वन होगा और इस हिस्से का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू टू होगा। अब यहाँ पे पहला काम मेरा है कि मैं यहाँ ड्रॉ करूंगा प्रिंसिपल एक्सिस। प्रिंसिपल एक्सिस बन गई ये आपकी। अब हमने इन लेक्चर्स में, जिन लेक्चर यहाँ पे पढ़े नहीं हैं वो लेक्चर्स पीछे वाले लेक्चर्स को देख सकते हैं। मैंने वहां पे कुछ साइन कन्वेंशंस और अजम्पशन पढ़ाई थी। पहली एक अजम्पशन ये थी कि जो ऑब्जेक्ट होगा वो प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर होगा और जो प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर ऑब्जेक्ट होगा वो एक पॉइंट ऑब्जेक्ट होगा। तो मैं ऑब्जेक्ट ले रहा हूं पॉइंट ऑब्जेक्ट और पड़ा हुआ है वो ऑब्जेक्ट ओ पे। अब ओ से ऑब्जेक्ट से जो लाइन जाएगी, ऑब्जेक्ट से जो लाइन यहां जाएगी, that line will be there on the surface, वो इस सरफेस पे चली जाएगी। इस सरफेस के ऊपर जैसे ही जाएगी, इस सरफेस के ऊपर जैसे ही जाएगी, इस सरफेस पे जाते ही यहां पे अब मुझे ये किस तरफ बेंड होगी वो डिपेंड करता है कि इस पॉइंट के ऊपर, ये जो पॉइंट है आपका, जिसे मैं, चलिए इस पॉइंट को मैं एन मान लेता हूं, ये एन पॉइंट जो है, इस एन पॉइंट के ऊपर जो नॉर्मल होगा वो डिसाइड कराएगा कि मेरा ऑब्जेक्ट कहां, मेरा ऑब्जेक्ट से आने वाली रे किस साइड बेंड होगी। चलिए यहां से आने वाली पहले नॉर्मल ड्रॉ कर लेते हैं। आपको पता है एक सर्कुलर सरफेस में जो नॉर्मल होता है, सरफेस के ऊपर जो नॉर्मल होता है, that always Meet at point centre, centre point पे मीट करता है, तो सेंटर को ले लेता हूं मैं सी, सेंटर को ले लेता हूं मैं सी, तो ये सी पॉइंट पे मीट कर रहा है, तो ये नॉर्मल है। अब अगला रेयरर मीडियम है, रेयरर मीडियम है तो जो अग-, पहला मीडियम रेयरर है ये, और ये वाला मीडियम डेंसर है। रेयरर से डेंसर जा रही है तो रे ऊपर की तरफ बेंड करेगी, ऊपर की तरफ बेंड करेगी तो ये कहाँ आगे तो चली जाएगी, आगे तो ये यहाँ से निकल गई। अब आगे तो चली गई, इसे हम बैकवर्ड मीट करवाते हैं, जहाँ पे बैकवर्ड मीट करेंगे वहाँ मेरे लिए एक वर्चुअल इमेज बनाएगी आई। वर्चुअल इमेज कैसी बनेगी? आई इमेज बनेगी। तो यहाँ तक सबको समझ आ गया। अब जो मेरा, मैंने आपको पहले भी बताया था, जो ऑब्जेक्ट वाली रे होती है वो एंगल बनाएगी अल्फा। कौन सा एंगल बनाएगी? अल्फा। इमेज वाली रे बनाएगी एंगल बीटा, तो ये दूसरा एंगल बन गया बीटा। रेडियस वाली रे बनाएगी एंगल गामा, गामा ये बन गया। अब इंसिडेंस कहाँ बन रहा है? एंगल ऑफ इंसिडेंस जो है वो नॉर्मल, नॉर्मल ये है भाई एनसी, एनसी वाला नॉर्मल इसके साथ बनाएगी एंगल ऑफ ये सबसे ऊपर वाली रे सबसे नीचे वाली रे के साथ जो एंगल बना रही है वो है angle of incidence, that is small I. और सबसे नीचे वाली रे जो बीच वाली रे के साथ एंगल बना रही है that is angle of reflection. So refraction का एंगल, एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन जो बन रहा है, या इसे अगर आप चाहते हो तो मैं इसे ऊपर वाली साइड भी अब आप देख सकते हो, इसे सेम आपको इसे, क्योंकि हमने पीछे बैंड आउट किया है तो ये वाला एंगल भी है आपका, ये this one is your are. अब आपके पास तीन एंगल्स हो गए, अल्फा बीटा गामा, दो एंगल्स हो गए आई और आर। पहला काम क्या है, मैंने आपको बताया कि अगर एक काम करो आप, या तो एन से एक नॉर्मल ड्रॉप कर लो एम, और यहाँ पे पोल पी है। दूसरी अजम्पशन क्या थी, एम और पी ऑलमोस्ट सेम है, इसका मतलब है एम पी का कोई मतलब नहीं बनता। दूसरा अजम्पशन क्या है या दूसरा साइन कन्वेंशन क्या है, all the distances will be considered from P. तो जो डिस्टेंस एम जिस पॉइंट में आएगा उसे भी हम पी लेके चल सकते हैं। चलिए देखते हैं। अब मुझे सबसे पहले क्या बनाना है, मुझे कंडीशंस बनानी है इंटीरियर और एक्सटीरियर एंगल्स वाली। चलिए लेते हैं ट्राइंगल एन ओ सी। भाई ट्राइंगल लीजिए, एन ये है, ओ यहाँ है, सी यहाँ है। एनओसी में एक्सटीरियर एंगल कौन है? आपका एक्सटीरियर एंगल है भाई गामा, और इंटीरियर एंगल्स कौन है? अल्फा और आई। अल्फा ध्यान से देख लेना, अल्फा और आई है इंटीरियर एंगल्स, गामा है उनका एक्सटीरियर एंगल। और दूसरी ट्राइंगल एनआईसी में एन आई सी में आपके पास N I C, N I C में भी आपका एक्सटीरियर एंगल गामा ही है और इंटीरियर एंगल है बीटा और आर। अब आपके पास इक्वेशंस बन गई दो। इन दोनों इक्वेशंस को आपने क्या करना है, इन दोनों इक्वेशंस में से आपने निकालना है एंगल आई और आपने निकालना है एंगल आर। फर्स्ट इक्वेशन में से गामा माइनस अल्फा बन गया और दूसरी इक्वेशंस में से गामा माइनस बीटा बन गया। तो ये बन गई इक्वेशन आई, ये बन गई इक्वेशन आर की। चलिए एक काम हो गया। दूसरा ये था कि हमने पढ़ा हुआ है स्नेल्स का लॉ। स्नेल्स का लॉ कहता है कि sine of I upon sine of R किसके बराबर होता है, mu two by mu one के। और दूसरी चीज हमें पता है कि sine of small angles angle के बराबर होती है और यहां पे एंगल स्मॉल है तो sine of I will be equal to I, sine of R will be equal to R, that is equal to mu two by mu one. तो यहां रिलेशन बनाओ, क्रॉस करो, मल्टीप्लाई इक्वेशंस बनाओ, mu two R will be equal to mu one I. तो ये वाली इक्वेशन को संभाल के रखो, ये इक्वेशन बन गई आपकी ए। अब एक ये हो गया। अब हमें अल्फा बीटा गामा चाहिए, अल्फा बीटा गामा उन्हें लाना है हमने इन टर्म्स ऑफ टैन, क्योंकि टैन अल्फा भी, टैन बीटा भी, टैन गामा भी गामा के बराबर होते हैं। क्यों? क्योंकि यहां पे एंगल्स बड़े ही छोटे हैं, यहां भी एंगल्स बड़े ही छोटे हैं। तो अब देखते हैं टैन अल्फा किसके बराबर बनता है। यहां देखो टैन अल्फा, अल्फा क्या होता है? परपेंडिकुलर अपॉन बेस। ध्यान रहे परपेंडिकुलर सबका सेम है, या तो आप एन एम, चलो अब दो केसेस हैं आपके लिए अपनी अंडरस्टैंडिंग के लिए, या तो आप ये एन एम परपेंडिकुलर ड्रॉप ही ना करो, ठीक है, और एन पी को परपेंडिकुलर कंसीडर कर लो, एन एम को परपेंडिकुलर ड्रॉप नहीं करो और एन पी को परपेंडिकुलर कंसीडर कर लो। ये बात आपका ये ज्यादा आसान हो जाएगा। फिर आपकी ट्राइंगल जितनी परपेंडिकुलर बनेंगे सब में परपेंडिकुलर कौन बनेगा? एनपी परपेंडिकुलर हो गया। तो अल्फा कौन सी वाली ट्राइंगल में है? ये नीचे वाली बड़े वाली ट्राइंगल में, और इसका बेस क्या है? ओपी।
तो N P upon O P हो गया पहला भाई तुम्हारा। दूसरा टैन बीटा देखो, टैन बीटा परपेंडिकुलर सबका एन पी है, बीटा कौन से वाली है, बीच वाली ट्राइंगल ये वाली एन आई, इसका बेस क्या है I P, ये हो गया। और तीसरा आ गया टैन गामा, गामा हो गया थर्ड छोटी triangle N P upon C P. तो ये तीनों लिखने हैं अब आपने यहां पे। टैन अल्फा हो गया N P upon O P, tan beta हो गया N P upon I P, और टैन गामा हो गया, ये टैन है, टैन गामा हो गया N P upon C P. Done, तीनों चीजें आ गई आपके पास, अल्फा बीटा और गामा। अब ये इक्वेशंस आपने अल्फा की, अल्फा की वैल्यू ये हो गई, बीटा की ये हो गई, गामा की ये हो गई, आपको रिलेशंस मिल गए हैं म्यू टू ये आई ये। अब आर की जगह ये यहां से वैल्यू डालो और आई की जगह यहां से वैल्यू डालो। अब देखते हैं क्या बनता है। आपको पता है म्यू वन इंटू आई, आई किसके बराबर है, गामा माइनस अल्फा। गामा कौन है, N P upon C P, N P upon C P minus alpha, alpha कौन है, N P upon O P is equal to mu two into R. R किसके बराबर है, गामा माइनस बीटा। गामा कौन है, N P upon C P minus beta कौन है, N P upon I P. अब ध्यान से देखो, सब में एन पी कॉमन है, एन पी हटा सकता हूं मैं, म्यू वन। सीपी, सीपी क्या है, सी और पी का डिस्टेंस, पोल और सेंटर का डिस्टेंस, सीपी पोल और सेंटर का डिस्टेंस है, तो ये क्या होता है, radius of curvature, radius of curvature. और सीपी को लिख सकता हूं, ये लेफ्ट साइड पे है तो माइनस are. फिर ओपी, ऑब्जेक्ट और पोल का डिस्टेंस, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस क्या होता है, you, left side पे ही है, माइनस। फिर IP, IP is equal to image minus V. तो you we are तीनों क्या है, माइनस है। मैं वैल्यू भी डालते जा रहा हूं। एनपी हट गया सबका क्योंकि सब में कॉमन था, एनपी गया। वन अपॉन सीपी, सीपी है माइनस आर माइनस फॉर्मूले का one upon OP minus U is equal to mu two, mu two into one upon minus R minus one upon IP minus V. This is what you have got from this one. ठीक है, अब आपके पास सारी चीजें आ गई हैं।
ठीक है बच्चे, अब आपका काम है जैसे मर्जी करो, आपने म्यू वन म्यू टू को किस तरह से एक तरफ ले जाते हो, आर को एक तरफ ले जाओ। अब मल्टीप्लाई करते हैं हम अपना आसान काम। म्यू वन को मल्टीप्लाई करो, mu one upon R minus यहाँ माइनस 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 हो गया बच्चे प्लस, सो बन गया mu one upon U is equal to mu two upon R minus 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 plus mu two upon V. तो ये म्यू टू है, तो यहां से म्यू टू वाली टर्म को, ये इस वाली टर्म को मैं इधर ले आता हूं, ये प्लस हो जाएगी तो म्यू टू अपॉन आर, यहां माइनस वाली है, ये हो जाएगी म्यू वन अपॉन आर, इसको ऐसे रहने दो। यहां से इस टर्म को इधर ले जाओ, ये इधर आके माइनस हो जाएगी, so mu two upon V minus mu one upon U. इसे मैं थोड़ा सा, अ, रीअरेंज कर रहा हूं, वन बाय आर कॉमन है, ठीक है, वन बाय आर आपका आ गया, कॉमन आ गया, वन बाय आर कॉमन आ गया तो बीच में क्या बच गया, mu two minus mu one is equal to, यहां पे आपके पास आ गया mu two upon V minus mu one upon U. ये है भाई आपकी एक्सप्रेशन जब आपकी फर्स्ट टर्म जो है या फर्स्ट आपका जो ऑब्जेक्ट है, it is mu two by V minus mu one by U is equal to mu two minus mu one. This is your expression कब, जब आपका ऑब्जेक्ट रेयरर में है और आपकी इमेज कहाँ है, डेंसर मीडियम में। ठीक है, अब आपका होमवर्क क्या है, हम फिर से करेंगे नेक्स्ट। अब आपने एक अगला क्वेश्चन करना है इसका, पहले वाले देख लो लेक्चर्स, आप कर सकते हो, नहीं होगा तो मैं कल नेक्स्ट लेक्चर में फिर से करेंगे।